आप जो कुछ भी करना चाहते हैं, आप खुद को अपने अंदर खुशी और स्पस्टता के छण तक लाएं, उस छण आप जो निड़ने लेते हैं, चाहे आप मर भी जाएं, आपको वही करना चाहिए. जब भी आपकी भावनाओं में उतार चड़ावाता है, आपका मन कई चीजें कहता है, ये महत्वपूर्ण नहीं है, वो आज एक बात कहता है, सुबे एक बात, शाम को कुछ और, वो आज एक बात कहता है और कल दूसरी बात, ये कोई महत्व नहीं रखता. स्पष्टता के छण में, मैं खुशी कह रहा हूँ, क्योंकि जब आप खुश होते हैं, तो आप बाद्धे नहीं होते जब आप बहुत खुश और स्पष्ट होते हैं, उस समय, अगर आप चीजों को देखते हैं और सोचते हैं, कि हाँ, ये करना मेरे लिए बहतर होगा, बस वही करें, फिर चाहे वो नर्क जैसा ही लगे ये माइने नहीं रखता, कि आप दस साल तक नर्क से गुजरते हैं, आप बस वही करें, क्योंकि आपकी खुशाली वही है, जब आप बाद्धेता के अलग-अलग स्तरों पर होते हैं, उस समय अगर आप निर्णे लें कि किधर मुढ़ना है, तो आप अंतिहीन रूप से ख हर दिन आप ओफेन ओन ओफेन ओन रहते हैं, तो वह नहीं होता, आप बस दिड़ रहिए, आप बस एक बिंदू पर टिके रहिए, चाहे वो कुछ भी हो, अगर आप कसाई बनना चाहते हैं, तो कसाई बनने पर अटल रहिए, ये खुल जाएगा, एक छण के लिए भी ढूल मत बनिये, आपने इस पश्टता और खुशी के छण में जो नेने लिया है, बस उस पर टिके रहिए, जरा साभी हिले डूले बिना, उससे आपको कोई वंचित नहीं कर सकता, हर दिन जब आपके विचार और भावनाएं इधर उधर उड़ते रहते हैं, आप अपना मन बदलते रहते हैं, बदलते रहते हैं, आप गोल-गोल घुमते रहेंगे, अंतहीन रूप से गोल-गोल घुमते रहेंगे, क्योंकि जो अकसर दिशा बदलता है, साफ है कि उसे कह नहीं भी जाने में दिल्चस्पी नहीं है, है ना? आप जानते हैं कि ये ये दुनिया गोल है, इसलिए आप किस दिशा में जाते हैं ये माइने नहीं रखता, जब तक कि आप दिशा बदले बिना चलते रहते हैं, आप सफर को पूरा करेंगे, है ना? आप यात्रा पूरी करेंगे, है ना? अगर आप अपनी दिशा बदलते हैं, तो ये आपको एक अनन्द हमेशा खोई रहने की एक अंतहीन स्थिती में डाल देगा, तो अगर आप वहाँ होना चाहते हैं, वहाँ रहिए, कोई समस्या नहीं है आप यहाँ होना चाहते हैं, यहाँ रहिए रोज रोज अपना मन मत बदलिये, सुबह एक और शाम को दूसरी और, आप अपने लिये और अपने आसपास हर किसी के लिए की आतना है अभी आप सोच रहे हैं कि कल मैं अपना योग करूँगा कल सुबह, सुबह पांच बजे सुनते हैं, मैं रोज उसे सुनता हूँ, मुझे नहीं पता कि आप में से कितने लोग उसे सुनते हैं जैसे ही वो डॉंग होता है, शायद हमें ड्रम बजाना चाहिए फिर आपका शरीर कहता है, भाड में जाए ये योग, मैं बस ये चाहता हूँ वो बदलता रहता है, प्रात्मिकताएं बदलती, बदलती, बदलती रहती है जीने का एक और तरीका है जहां आपके जीवन की सबसे बड़ी खुशियां, आपके जीवन के सबसे बड़े सुख ऐसे लगेंगे जैसे एक चीटी के सुख की तरह लगेंगे ये जीव इसमें सक्षम है जब बात शरीर और दिमाग की आती है तो हम सभी अलग रूप में सक्षम हैं, दो शरीर बराबर सक्षम नहीं होते, नहीं दो दिमाग बराबर सक्षम होते हैं लेकिन जब इस जीव की बात आती है, तो हर जीव बराबर सक्षम हैं अपने भीतर अस्तित्व को समेटने में वैज्ञाने कहते हैं कि यह लगतार फैल रहा है, उसे कैसे समेटना है, यही सारी सुन्दरता है जो अंतिहीन है, शाश्वत है, जो असीम है और जो लगतार फैल रहा है, उसे इस जीव में समेटा जा सकता है इस मामले में दो जीव अलग-अलग शम्तावान नहीं होते हर जीव बराबर सक्षम होता है ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि आप दिशा बदलते रहते हैं जब भी आपको एक छोटा सा कोना मिलता है जो आरामदे है आप वहीं रहने की कोशिश करते हैं इस सब्भे होने की कोशिश ने अध्यात्मिक प्रक्रिया को बहुत बड़ा नुक्सान पहुचाया है यह जरूरी नहीं है मगर मैं कहना चाहूंगा क्योंकि अगर आप नोमैड होते आप नोमैड का मतलब जानते हैं इसका मतलब है कि आप मैड नहीं है तो कौन नोमैड नहीं है जो मैड है जो मैड यानि पागल है वो टिक जाता है जो मैड नहीं है वो चलता रहता है चलता रहता है कहीं भी ठहरता नहीं है जैसे ही हम नोमैड होना बंद हुए तो हम सुरक्षा और कुशलता के एक पागलपन में पड़ गए चाहे वो शारीरिक हो, मनोवज्ञानिक हो या भावनात्मक हम हमेशा उस कोने की तलाश में रहते हैं जहां हम अराम से सो सकें और एक बार आपको वो कोना मिल जाता है और वो बहुत बढ़िया और आरामदे हो जाता है तो आपके अंदर बाहर निकलने और फिर से यात्रा करने की हिम्मत नहीं होती तो अगर आप सिर्फ एक पिकनिक मनाना चाहते हैं तो ठीक है वो ऐसा ही लगता है जब हम अगर आप वेलंगरी पहाड की चढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको एक निश्यत दूरी तक चढ़ाई करनी पड़ती है जहां आपके घुटने चटक रहे होंगे और आपकी सांस भाब के इंजन की तरह लग रही होगी फश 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 चल रही होगी फिर आप चारोर देखते हैं और बांस खूबसूरत चटाने आपके आसपास के बांस और सब कुछ बहुत शांदार लगता है घाटी इतनी सुन्दर है एक और कदम उठाने का मकसद क्या है ये शांदार है बस आपका दिमाग आपसे कहता है बस यही है मैं जगे की सुन्दर्ता पर सवाल नहीं उठा रहा हूँ मैं वहां मौजूद होने के सुख पर सवाल नहीं उठा रहा हूँ मगर अभी ये तर्क आया है ये नया तर्क आपके अंदर आया है सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके फेपड़े एक स्टीम इंजन की तरह काम कर रहे हैं और आपके पैर एक जंग लगी बैलगाडी की तरह आवाज कर रहे हैं तो नया तर्क आएगा क्या आप देखते हैं कि हर बार आप जिन अलग-अलग स्थितियों में पढ़ते हैं सुविधा या असुविधा की अलग-अलग अवस्थाओं में पढ़ते हैं तो आप एक नया तर्क गड़ लेते हैं क्या आपने इस पर ध्यान दिया है? जैसा कि कहा जाता है जब आप छात्र होते हैं तो हर कोई कम्यूनिस्ट होता है जैसे ही आपकी शिक्षा पूरी होती है और आपको नौकरी मिलती है आप समाजवादी बन जाते हैं और शादी होते ही आप पूंजीवादी हो जाते हैं आपकी नई स्थितियों सुविधा या असुविधा के अलग-अलग स्तरों के अनुसार तर्क के नए स्तर आएंगे तो ऐसा होता रहता है इसलिए स्पष्टता और खुशी के एक शण में जब आप वह मौझूद होते हैं आप किसी चीज को देखते हैं जिसमें आपको अपना कल्यान दिखता है आप उस पर डटे रहिए कल आपको वो भ्यानक लगे कोई फर्क नहीं पड़ता आप उस पर डटे रहिए वो नर्क जैसा महसूस हो आप उस पर डटे रहिए यही खुशाली है अगर आप दिशा बदलते रहेंगे तो कहीं नहीं पहुचेंगे